Hi guys, welcome to my YouTube channel. और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ TDS rate chart के बारे में, जो कि फाइनेंशियल ईयर 24-25 और असेसमेंट ईयर 25-26 के लिए है। तो ऐसे कौन से सेक्शन है जो कि टीडीएस के सेक्शन में चेंज आया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा और वन बाय वन एक एक सेक्शन को फुल डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बने रहिए इस वीडियो के साथ। और यदि अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। और दोस्तों, यदि आप इस TDS rate chart को डाउनलोड करना चाहते हैं पीडीएफ फाइल को, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस शीट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, हमारी एप्लीकेशन का नाम है taxation coaching, आप उसको डाउनलोड करने के बाद इस चार्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा सेक्शन है 192, ये किसके लिए होता है? Payment of salary. तो सैलरी पर भी हमारा टीडीएस डिडक्ट होता है, है ना। सैलरी पर हमारा टीडीएस कटता है, वो किसके अकॉर्डिंग कटता है? तो सैलरी पर जो टीडीएस कटता है वो कटता है हमारा एज पर स्लैब रेट। किसके according? As per slab rate, जिसको हम रिजिम भी कह देते हैं, न्यू रिजिम और ओल्ड रिजिम, ठीक है, old and new slab rate, इसको हम कह सकते हैं old regime and new regime, बात एक ही है, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन होती है स्लैब रेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग ही टीडीएस डिडक्ट किया जाता है। अब उसके बाद है section 192A, premature withdrawal from EPF. यदि आप ईपीएफ को विड्रॉल करेंगे और अमाउंट पचास हजार या उससे अधिक है तो 10% टीडीएस कटता है। कितना कटता है? 10%। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, यदि आप पीएफ को विड्रॉल करते हैं और उसकी अमाउंट पचास हजार या पचास हजार से अधिक है तो 10% टीडीएस कटता है, ठीक है। वो आपका कैसे रिफंड होगा? आईटीआर फाइलिंग करके, यदि आपकी टैक्सेबल इनकम नहीं है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 193, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज। तो इसकी जो कट ऑफ है वो दस हज़ार रुपये है। दस हज़ार या दस हज़ार से अधिक होने पर 10% टीडीएस कटता है। किस पर? इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज पर। अब उसके बाद है सेक्शन 194, ये होता है डिविडेंड्स के लिए। किसके लिए होता है? डिविडेंड्स के लिए। यदि आपका डिविडेंड या किसी का भी डिविडेंड पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से अधिक है, ठीक है। अब मान लीजिए कोई कंपनी डिविडेंड देती है और उसकी अमाउंट पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से अधिक है तो दस परसेंट टीडीएस कटेगा। पाँच हज़ार से कितना भी हो, मतलब कितना भी अधिक हो सकता है, ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194A, पहला है हमारा interest on bank deposit, post office deposit, banking co society deposit. तो यदि आपने बैंक एफडी की हुई है, पोस्ट ऑफिस में डिपॉजिट की हुई है या बैंकिंग को सोसाइटी में डिपॉजिट की हुई है, ठीक है, तो जो 60 साल से जिनकी एज कम है, ठीक है, 60 साल से जिनकी एज कम है और इंटरेस्ट की अमाउंट इंटरेस्ट की अमाउंट चालीस हज़ार रुपये है तो टेन परसेंट टीडीएस कटता है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो आपने एफडी कराई हुई है उस पे जो इंटरेस्ट है और इंटरेस्ट की अमाउंट चालीस हज़ार या उससे अधिक है तो टेन परसेंट टीडीएस कटता है। किसके लिए? जिसकी एज साठ साल से कम है, ठीक है, तो टेन परसेंट टीडीएस उसके लिए कटेगा, चाहे डिपॉजिट, चाहे एफडी कराई हुई है बैंक में, पोस्ट ऑफिस में या बैंकिंग को सोसाइटी में। अब ये तो था जिसकी आयु या जिसकी एज साठ साल से कम है, लेकिन जिसकी एज साठ साल से अबव है यानी कि सीनियर सिटीजन के लिए, तो सीनियर सिटीजन के लिए भी इसमें अलग से दी हुई है, ठीक है। तो सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार रुपये है और उसकी इंटरेस्ट की अमाउंट पचास हज़ार या पचास हज़ार से अधिक है तो टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है interest other than interest on securities other than bank deposit, post office deposit, banking co society deposit, यानी कि bank deposit, post office deposit और बैंकिंग को सोसाइटी डिपॉजिट को छोड़कर, ठीक है, किसी अन्य पर इंटरेस्ट है तो उसकी लिमिट है, उसकी कट ऑफ है पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से अधिक होने पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है section 194 B, winning from lotteries, crosswords, puzzles, card games. यदि आप जीतते हैं किससे? लॉटरी से, क्रॉसवर्ड से, पजल से या कार्ड गेम से, तो इसकी कट ऑफ है दस हज़ार रुपये। दस हज़ार या दस हज़ार से अधिक होने पर थर्टी परसेंट टीडीएस कटता है। कितने परसेंट? Thirty percent. अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 B B, winning from horse race. तो यदि हॉर्स रेस से विनिंग होती है और इसकी कट ऑफ है दस हज़ार, दस हज़ार से अधिक होने पर थर्टी परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है section 194 C, payment to contractor या सब कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है, यदि पेमेंट कर रहे हैं किसको? कॉन्ट्रैक्टर को और सब कॉन्ट्रैक्टर को, ठीक है, इनमें से कोई भी हो सकता है। तो इसमें जो कट ऑफ है वो है सिंगल ट्रांजैक्शंस तीस हजार रुपये एंड एग्रीगेट ऑफ ट्रांजैक्शंस एक लाख रुपए।
तो मैं देखिए आपको सिंपल लैंग्वेज में बता दूं, अब यदि आप पेमेंट कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्टर को या सब कॉन्ट्रैक्टर को, और सिंगल पेमेंट यानी कि एक पेमेंट या तो तीस हजार रुपये होनी चाहिए, ठीक है, एक ही पेमेंट आपने तीस हजार रुपये कर दी तो भी आपको टू परसेंट टीडीएस काटना है, ठीक है, या आपका कोई भी टू परसेंट टीडीएस काटेगा। मान लीजिए छोटे छोटे बिल हैं एक लाख रुपए, कितने के? एक लाख रुपए के पूरे ईयर में, तो भी टू परसेंट टीडीएस कटेगा, ठीक है, या काटना होगा, ठीक है। अब इसमें इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए सेम ही है, सिंगल ट्रांजैक्शन एक पेमेंट किए तीस हजार रुपये, तो इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए एक परसेंट टीडीएस कटेगा, या पूरे ईयर में एक लाख रुपए की छोटी छोटी ट्रांजैक्शंस हैं और उनकी टोटल अमाउंट बैठती है एक लाख रुपए, तो भी वन परसेंट टीडीएस कटेगा। किसके लिए? इंडिविजुअल्स और एचयूएफ के लिए। और अदर्स के लिए भी सेम ही है, सिंगल ट्रांजैक्शन या तो एक ट्रांजैक्शन तीस हजार रुपये की होनी चाहिए या पूरे साल में छोटी छोटी ट्रांजैक्शंस को मिलाकर एक लाख रुपए होनी चाहिए अमाउंट, ठीक है। अदर्स के लिए टू परसेंट टीडीएस कटेगा। अब उसके बाद है सेक्शन 194 डी इंश्योरेंस कमीशन। तो इसमें पहला है payment of insurance commission to domestic companies, ठीक है। तो इसमें डोमेस्टिक कंपनीज के लिए, ठीक है, इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए इसकी कट ऑफ है पंद्रह हजार रुपये और टेन परसेंट टीडीएस कटता है, ठीक है। तो डोमेस्टिक कंपनीज होनी चाहिए इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए पंद्रह हजार या उससे अधिक होने पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब payment of insurance commission to companies other than domestic ones, तो इसकी भी कट ऑफ कितनी है? पंद्रह हजार रुपये है और फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। किस पर? इंश्योरेंस कमीशन पर। अब उसके बाद है section 194 DE life insurance policy. यदि आपने कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की हुई है और उसकी अमाउंट एक लाख, पॉलिसी की मैच्योर अमाउंट एक लाख या उससे अधिक होने पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है, ठीक है। सपोज that आपने कोई एलआईसी की हुई है, ठीक है, वो आपकी मैच्योर हो गई, मैच्योर होने के बाद आपकी अमाउंट बैठती है या बनती है एक लाख या एक लाख से अधिक, तो भी आपका फाइव परसेंट टीडीएस कट जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है section 194 E payment to non resident sportsman. तो इसकी कोई लिमिट नहीं है, ठीक है।
इसमें कितनी भी अमाउंट होगी उस पर ट्वेंटी परसेंट टीडीएस कटेगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four E E, payment of an amount standing to the credit of an individual under N S S national saving scheme. तो इसकी कट ऑफ है पच्चीस सौ रुपये और उस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four F, payment of repurchase of unit by UTI और एनी म्यूचुअल फंड। तो इसकी कोई लिमिट नहीं है, इस पर भी ट्वेंटी परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four G, commission on sale of lotteries ticket. तो इसमें इसकी जो कट ऑफ है वो पंद्रह हज़ार है, पंद्रह हज़ार या पंद्रह हज़ार से अधिक होने पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर एच, ये होता है कमीशन और ब्रोकरेज के लिए। किसके लिए? कमीशन और ब्रोकरेज के लिए। इसकी कट ऑफ है पंद्रह हज़ार रुपये। कमीशन या ब्रोकरेज की अमाउंट पंद्रह हज़ार या पंद्रह हज़ार से अधिक है तो उस पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर आई, ये होता है रेंट के लिए। किसके लिए? रेंट के लिए। यदि आपने कोई प्लांट या मशीनरी रेंट पे ली हुई है या दी हुई है और उसकी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार या उससे अधिक है तो टू परसेंट टीडीएस कटेगा, या आपको काटना होगा। ठीक है। अब लैंड एंड बिल्डिंग और फर्नीचर और फिटिंग्स, तो इसकी भी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार रुपये कट ऑफ है और, और उस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। ठीक है। यदि आप रेंट पर कोई प्लांट एंड मशीनरी लेते हैं और उसकी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार से अधिक या दो लाख चालीस हज़ार है तो टू परसेंट टीडीएस कटेगा। लैंड एंड बिल्डिंग और फर्नीचर और फिटिंग्स को रेंट पर लेते हैं और उसकी अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार या उससे अधिक होने पर भी टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four I A, payment on transfer of certain immovable property other than agriculture land. चाहे आपकी प्रॉपर्टी किसी भी प्रकार की हो, कौन सी इमूवेबल प्रॉपर्टी, एग्रीकल्चर लैंड को छोड़कर। ठीक है, आपने कोई घर खरीदा है, कोई फ्लैट खरीदा है और उसकी अमाउंट पचास लाख या उससे अधिक होने पर एक परसेंट टीडीएस काटना होता है। किसको? जो परचेज करेगा प्रॉपर्टी को, ठीक है, जो प्रॉपर्टी की पेमेंट करेगा। ठीक है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर आई बी, ये होता है payment of rent by individual और H U F not liable to tax audit.
तो देखिए इसमें पेमेंट ऑफ रेंट, तो रेंट की पेमेंट की गई है किसके द्वारा, इंडिविजुअल या एचयूएफ के द्वारा, और उस पर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है, ये भी रेंट का ही सेक्शन है 194 IB। ठीक है, इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए जिस पर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल नहीं है, तो उसकी कट ऑफ है पचास हज़ार रुपये पर मंथ, उसे फाइव परसेंट टीडीएस काटना होगा या आपका कटेगा। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 IC, payment that are made under joint development agreement GDA to individual और एचयूएफ। इसकी कोई भी लिमिट नहीं है, इस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 J, fee for technical service और कॉल सेंटर। तो जो टेक्निकल सर्विसेज या कॉल सेंटर जो होते हैं, ठीक है, इसकी कट ऑफ है तीस हजार पर एनम। मान लीजिए कोई टेक्निकल सर्विसेज दे रहा है, ठीक है, तो आपको उस पर टीडीएस काटना होगा कितना, टू परसेंट, लेकिन पूरे साल में तीस हजार या तीस हजार से अधिक पेमेंट होने पर, ठीक है, किसके लिए, टेक्निकल सर्विसेज और कॉल सेंटर के लिए। अब यदि कोई प्रोफेशनल्स है, प्रोफेशनल्स जैसे कि चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गए, एडवोकेट हो गए, ठीक है, डॉक्टर हो गए, ठीक है, जो प्रोफेशनल्स हैं उनकी भी सेम ही है तीस हजार पर एनम, उस पर टीडीएस कटेगा टेन परसेंट। ठीक है, अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 K, payment of income for unit of a mutual fund, for example dividends. ठीक है, तो ये एक सब सेक्शन आया है टीडीएस का, ठीक है, इसको न्यू ऐड किया गया था प्रीवियस ईयर, तो 194 के सेक्शन है और इसकी कट ऑफ है पाँच हज़ार रुपये, इस पर भी टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 LA, payment made of payment made for compensation for acquiring certain immovable property. ठीक है, तो इसकी कट ऑफ है दो लाख पचास हज़ार रुपये और उस पर टेन परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 LB, payment of interest on infrastructure bond to non resident Indians, तो इस तो इस पर नोट एप्लीकेबल है और फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 194 M, amounts paid to contract, brokerage, commission और professional fee other than 194 C, 194 H, 94 J। ऐसी अमाउंट जो पेड की गई है कॉन्ट्रैक्ट, ब्रोकरेज या कमीशन और प्रोफेशनल फी, लेकिन वो कवर नहीं है किसमें, 194 सी में, एच में और जे में। ठीक है, उसकी अमाउंट है 50 लाख पर फाइव परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है नेक्स्ट हमारा सेक्शन 194 N, Cash withdrawal during the previous year from one or more account. यदि किसी ने कैश विड्रॉल किया है प्रीवियस ईयर एक से ज़्यादा अकाउंट, चाहे कितने भी अकाउंट हो, टोटल ओवरऑल सभी अकाउंट्स जितने भी बैंक अकाउंट्स होंगे उनको मिलाकर किसी व्यक्ति ने कैश विड्रॉल किया कितना, एक करोड़, कितना, एक करोड़ या एक करोड़ से अधिक, तो उस पर टू परसेंट टीडीएस कटता है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, किसी व्यक्ति के द्वारा कैश विड्रॉल किया गया है प्रीवियस ईयर एक से ज़्यादा अकाउंट पर और उसकी अमाउंट है एक करोड़ या उससे अधिक होने पर, तो टू परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद है cash withdrawal twenty lakh for those person who have not filed return of income ITR for three previous years. अब किसी व्यक्ति ने प्रीवियस थ्री इयर्स की यानी कि पिछले तीन साल की आईटीआर फाइलिंग नहीं की है और उसने कैश विड्रॉल किया है बीस लाख रुपए, तो उस पर टू परसेंट टीडीएस कटता है, ठीक है, कैश विड्रॉल करने पर भी। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four O, amount paid for the sale of product services by e commerce service provider by their digital platform. तो इसकी जो कट ऑफ है वो है पाँच लाख रुपए और एक परसेंट टीडीएस कटता है किस पर, amount paid to the sale of product, ठीक है, अमाउंट को पेड किया गया है, जो प्रोडक्ट या सर्विसेज को बेचा गया है किसके द्वारा, ई कॉमर्स के द्वारा, ठीक है, यानी कि आपने ऑनलाइन किसी प्रोडक्ट को या सर्विस को सेल किया है, ठीक है, तो उसकी कट ऑफ है पाँच लाख रुपए, पाँच लाख या पाँच लाख से अधिक होने पर एक परसेंट टीडीएस कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है वन नाइन्टी फोर क्यू, ये होता है परचेज ऑफ गुड्स। यदि आपने गुड्स को परचेज किया यानी कि माल परचेज किया है, ठीक है, ये एप्लीकेबल कब से हुआ था, ये हुआ था एक जुलाई 2021 से, और जो आपने परचेज किया है गुड्स उसकी अमाउंट है पचास लाख या उससे अधिक होने पर zero point one zero percent TDS कटता है, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, यदि आपने माल को परचेज किया है और उसकी अमाउंट पचास लाख या उससे अधिक होने पर zero point one zero percent TDS कटता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है one ninety four S, TDS on the payment of any crypto और अदर वर्चुअल एसेट्स, ठीक है, तो ये भी हमारा प्रीवियस ईयर से ही न्यू सेक्शन आया है वन नाइन्टी फोर एस। तो ये होता है यदि आप क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते हैं, किसमें, क्रिप्टो में, जो क्रिप्टो करेंसी होती है, जो वर्चुअल एसेट्स होती है, यदि आप उसमें ट्रेडिंग करते हैं तो उस पर भी टीडीएस कटता है, ठीक है। अमाउंट इसमें नोट एप्लीकेबल है और इस पर एक परसेंट टीडीएस कटता है, किस पर? क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल एसेट्स पर। अब उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेक्शन है वो है 206 A B, TDS on non filers of income tax return. इस पर जो कट ऑफ है वो एन ए है, यानी कि not applicable. TDS rate applicable as per provision rate, ठीक है, तो प्रोविजन के अकॉर्डिंग उस पर टीडीएस डिडक्ट होता है, ठीक है। तो ये थे tds rate chart जो कि मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। यदि आप इस शीट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस शीट को डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करना चाहते हैं tds rate chart को, तो आप हमारी taxation coaching जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल कीजिए, उसमें आपको ये मिल जाएगी। और यदि अभी भी आपका कोई क्वेश्चन है, ठीक है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपकी क्वेश्चन का रिप्लाई ज़रूर दूंगा।